नमस्कार दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं सिंधु घाटी सभ्यता के अवशेष के बारे में। जैसा कि हम पिछली दो वीडियो में सिंधु घाटी सभ्यता की नदियों के किनारे बसे नगर तथा उनके उत्खननकर्ता के बारे में पढ़ चुके हैं, आज हम बात करेंगे उनके अवशेष के बारे में, जिसमें हम 30 से ज़्यादा अवशेष पढ़ने वाले हैं दोस्तों, और वो भी ट्रिक से, जिसे आप खटाखट सॉल्व कर देंगे और लास्ट में आपको प्रैक्टिस सेट मिलेगा जिसे आप चुटकियों में सॉल्व करेंगे दोस्तों। और यदि दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिए, और यदि चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों। वीडियो काफ़ी इंटरेस्टेड होने वाली है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं फटाफट। दोस्तों तो सबसे पहले हम बात करेंगे मोहनजोदड़ो की, वेरी वेरी मोस्ट इम्पॉर्टेंट। यहाँ पर दोस्तों सबसे विशाल स्नानागार मिला है और सबसे विशाल अन्नागार। अन्नागार यानी जहाँ पर अनाज को स्टोर किया जाता है, नहीं स्टोर रूम। तो यहाँ पर सबसे विशाल अन्नागार मिला है तथा सबसे बड़ी ईंट मिली है और सूती कपड़ों के साक्ष्य मिले हैं तथा कांसे से बनी नर्तक की मूर्तियाँ भी मिली हैं और कांसे का पैमाना और आर्यों के आक्रमण के साक्ष्य भी मिले हैं और जहाज निशान वाली मोहरें यानी मोहरों पर जहाज के निशान वाली मोहरें मिली हैं। दोस्तों इसमें से सबसे विशाल स्नानागार तथा अन्नागार और कांसे से बनी नर्तक की मूर्तियाँ, ये तीन पॉइंट ऐसे हैं जो परीक्षा में कई बार रिपीट हुए हैं दोस्तों। अब चलिए दोस्तों इनको याद करते हैं ट्रिक से। देखिए दोस्तों, मोहनजोदड़ो में स्टार्टिंग में नाम आ रहा है मोहन, यानी मोहन नाम का एक व्यक्ति है और जितने भी स्थल हैं उनमें से किसी भी व्यक्ति या पुरुष का नाम निकल के नहीं आ रहा है, केवल मोहनजोदड़ो में सिर्फ और सिर्फ मोहन का ही नाम आ रहा है। तो मोहन नाम का एक व्यक्ति है और मोहन को क्या चाहिए, यानी एक विशाल स्नानागार चाहिए, यानी कि उसने सबसे विशाल स्नानागार बना लिया। अब उसे अनाज स्टोर करने के लिए एक अन्नागार चाहिए, तो यानी उसने अन्नागार यानी सबसे बड़ा एक अन्नागार भी बना लिया। नेक्स्ट है सबसे बड़ी ईंट। अब उसने स्नानागार भी बना लिया, यानी सबसे विशाल सबसे बड़ा स्नानागार भी बना लिया और सबसे विशाल अन्नागार भी बना लिया। और भाई अन्नागार और स्नानागार बनाने के लिए सबसे बड़ी ईंट तो चाहिए, तो सबसे बड़ी ईंट क्या हो गई, तो सबसे बड़ी ईंट यानी स्नानागार और अन्नागार बनाने के लिए सबसे बड़ी ईंट भी चाहिए। तो सबसे बड़ी ईंट कहाँ से मिली, मोहनजोदड़ो से। नेक्स्ट है सूती कपड़ों के साक्ष्य। अब हम आपको बता रहे हैं मोहनजोदड़ो से कि मोहन नाम का एक व्यक्ति है। अब वो व्यक्ति है तो भाई कपड़े तो पहनेगा ना, तो उस समय जीन्स वगैरह तो थी नहीं, तो यानी सूती कपड़े पहनते थे। मोहन कैसे कपड़े पहनता था, सूती कपड़े पहनता था। तो सूती कपड़ों के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं, मोहनजोदड़ो से। नेक्स्ट है कांसे से बनी नर्तक की मूर्ति और कांसे का पैमाना। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर बात हो रही है कांसे की, ना कि तांबे की। तांबे के साक्ष्य जो है वो हड़प्पा से मिला है, तो वो हम बात करेंगे अपने नेक्स्ट टॉपिक में। तो अभी हम बात किसकी कर रहे हैं, मोहनजोदड़ो की। तो मोहनजोदड़ो में किसके साक्ष्य मिले हैं भाई, कांसे के, यानी कांसे की नर्तक की मूर्ति है तथा कांसे का पैमाना।
अब देखिए दोस्तों, मोहन जो था वो सबसे अलग हटके था, क्योंकि उसको तांबा पसंद नहीं था। उसको क्या पसंद था? उसको सिर्फ और सिर्फ कांसा पसंद था। कांसा यानी कांस, तो उसे कांस पसंद था। तो उसने कांसे से बनी नर्तक की मूर्तियाँ भी बनवाई और कांसे का पैमाना बनाया, क्योंकि भाई वो तो सबसे अलग हटके है ना। तो जब वो अलग हटके है ना, तो ये सबसे विशाल स्नानागार बनवाया, अन्नागार सबसे बड़ी ईंटों से बनवाया, सूती कपड़े पहनता था और कांसे की मूर्तियाँ तथा पैमाना बनवाया, क्योंकि भाई भैया अलग हटके है, यानी भाई सबसे अलग रहता था। अब देखिए भाई, जब उसके पास स्नानागार, अन्नागार, ईंटें तथा सूती कपड़े हो गए, जीन्स वगैरह तो चलती नहीं थी, कांसे की मूर्तियाँ और पैमाना हो गए, तो यानी उसके जो ठाट वाट कैसे हो गए, खूब बड़े तरीके से रहने लगा, जैसे नहीं पहले राजा रजवाड़े लोग रह, रहा करते थे, तो यानी उसके ठाट बाट हो गए भाई। तो जैसे उसके ठाट बाट हो गए तो फिर क्या हुआ दोस्तों, उसके ऊपर आर्यों ने आक्रमण कर दिया भाई। तो आर्यों के आक्रमण के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? मोहनजोदड़ो से। यानी मोहन के ऊपर उसके ठाट बाट देखकर आर्यों ने उस पर आक्रमण कर दिया भाई। जो आर्य थे ना, उनको पता चल गया कि भाई मोहन के पास स्नानागार हैं, सबसे बड़ी ईंटें हैं और सूती कपड़े हैं, कांसे की मूर्तियां तथा पैमाना है, तो उन्होंने आक्रमण बोल दिया उन्होंने मोहन पर, यानी मोहनजोदड़ो पर। जब आर्यों ने मोहनजोदड़ो पर यानी मोहन पर जब आक्रमण कर दिया, तो जब यह बात मोहन को पता चली कि आर्यों ने भाई आक्रमण कर दिया है, तो उसने क्या किया, उसने सारी मोहरों को इकट्ठा किया और इकट्ठा करने के बाद वह समुद्र के रास्ते जहाज से चला गया, क्योंकि उसे पता चल गया था कि आर्यों ने उसके राज्य पर आक्रमण कर दिया है। तो उसने सारी मोहरों को लपेटा और जहाज के समुद्र के रास्ते जहाज से निकल गया दोस्तों। तो दोस्तों अब यहाँ पर बात हो गई है मोहनजोदड़ो की। अब एक बार इसको फिर से रिवाइज करते हैं दोस्तों स्पीड में। अब जैसे दिया गया मोहनजोदड़ो, यानी मोहन नाम का एक व्यक्ति है, तो उसको क्या चाहिए, उसको एक सबसे विशाल स्नानागार चाहिए और सबसे बड़ा अन्नागार चाहिए और सबसे बड़ी ईंटों से ही तो बनेगा, और सूती कपड़े, क्योंकि उस टाइम जीन्स तो चलते नहीं थे, यानी मोहन कैसे कपड़े पहनता था, सूती कपड़े पहनता था। और उसे तांबा पसंद नहीं था, उसे क्या पसंद था, कांसा यानी कांस। तो वह कांसे की नर्तक की मूर्तियाँ भी उसने बनवाई और कांसे का पैमाना भी बनवाया, यानी उसके ठाट बाट हो गए। जब उसके ठाट बाट हो गए तो भैया उसके राज्य पर आर्यों ने आर्यों ने आक्रमण कर दिया। जब आर्यों ने आक्रमण कर दिया तो यह बात जब मोहन को पता चली तो उसने सारी मोहरों को इकट्ठा किया और इकट्ठा करने के बाद वह समुद्र के रास्ते जहाज से निकल गया दोस्तों। उम्मीद है दोस्तों कि आप आपको बिल्कुल अच्छे से याद हो गया होगा, आप कभी नहीं भूलेंगे दोस्तों। दोस्तों जब इसको हम हिस्टोरिकल तरीके से पढ़ेंगे ना तो ये हमारे दिमाग में बिल्कुल सेट हो जाएगी, आप कभी नहीं भूलोगे दोस्तों। और दोस्तों वीडियो के लास्ट में मिलेगा आपको प्रैक्टिस सेट, जिसे आप चुटकियों में सॉल्व कर देंगे। और यदि आपको वीडियो हेल्पफुल लग रही हो तो दोस्तों एक लाइक तो बनता ही है ना, और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना दोस्तों कि आप लोगों को ट्रिक कैसी लगी।
नेक्स्ट, नेक्स्ट है दोस्तों लोथल। लोथल में दोस्तों बंदरगाह के साक्ष्य मिले हैं। फारस यानी जो ईरान में पड़ता है, यानी फारस और ईरान की मोहरें मिली हैं, ममी के प्रमाण मिले हैं, हाथी दांत का पैमाना तथा आटा पीसने की चक्की लोथल से मिली है। इससे पहले दोस्तों हमने बात की थी मोहनजोदड़ो की। तो मोहनजोदड़ो में कौन था व्यक्ति? मोहन। तो मोहन को क्या पसंद था? कांसा, यानी उसे कांसा पसंद था। और यहाँ से मिला है हाथी दांत का पैमाना। अब देखिए दोस्तों, आप लोगों को पता होगा कि लोथल एक पहले बंदरगाह हुआ करता था। तो यानी बंदरगाह क्या कौन सा था? यानी लोथल, यानी पहले लोथल जो था वो बंदरगाह हुआ करता था। तो बंदरगाह के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? लोथल से। अब नेक्स्ट है फारस ईरान की मोहरें। अब देखिए दोस्तों, बंदरगाह हो गया, तो जब बंदरगाह हो गया तो वहाँ पर व्यापार भी होगा। तो व्यापार करने के लिए कौन आते थे? फारस, यानी फारसी लोग वहाँ पर व्यापार करने के लिए आते थे। जब फारस लोग वहाँ पर व्यापार करने के लिए आते थे, तो जब व्यापार करने के लिए आते थे तो भाई मोहर तो लाएंगे ही ना साथ में, क्योंकि जब वो व्यापार करेंगे तो भाई अपने साथ मोहरें भी रखेंगे। तो व्यापार करने के लिए मोहरें लाते थे। तो यहाँ से हमारा फारस और ईरान की मोहरें क्लियर हो गया। अब नेक्स्ट है ममी के प्रमाण। ये कहाँ से मिला है? ये भी लोथल से मिला हुआ है। और देखिए दोस्तों, ममी बनाने की जो प्रथा थी वो अपने भारत में नहीं थी। ये प्रथा जो है ये मिस्र से चली थी, जहाँ के लोगों को विश्वास था कि मरने के बाद व्यक्तियों की आत्मा वापस लौट आती हैं। यानी कि उन्हें मालूम था कि जो लोग मर जाते हैं तो उनकी आत्माएं जो थीं वो वापस लौट आती थीं। तो वह उनको शवों को नष्ट नहीं किया करते थे। तो उनके शवों में वह तेल मसाला लगाकर और कपड़े से उन्हें लपेट दिया करते थे और लपेटने के बाद उन्हें एक ताबूत में बंद कर देते थे। और जब ये लोग भारत में व्यापार करने के लिए आए और लोथल के लोग इनके संपर्क में आए, तो लोथल के लोगों में भी मम्मी बनाने की प्रथा शुरू हो गई। यानी उनको भी विश्वास हो गया कि लोगों के मरने के बाद आत्माएं वापस लौट आती हैं, तो वो भी मम्मी बनाने लगे। नेक्स्ट है दोस्तों हाथी दांत का पैमाना। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि लोथल क्या है, एक बंदरगाह है। तो जब लोथल एक बंदरगाह है तो वहाँ पर व्यापार तो होगा ही ना, और जब व्यापार होगा तो वहाँ पर भारी भरकम सामान को एक स्थान से दूसरे स्थान पर भी ले जाया जाएगा। तो वहाँ पर एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने के लिए हाथी का लोग इस्तेमाल करते थे, यानी हाथी दांत का, यानी हाथी के जो दांत थे बड़े-बड़े, तो उन पर सामान रखकर एक स्थान से दूसरे स्थान पर रखा करते थे। जब हाथी सामान उठाने लगा तो भाई हाथी का दांत टूट गया। जब हाथी का दांत टूट गया तो लोगों ने देखा कि भाई हाथी का दांत तो टूट गया, तो उन लोगों ने टूटे हुए दांत को उसका पैमाना बना दिया। तो जब पैमाना बना दिया तो वह क्या कहलाया जाने लगा, हाथी दांत का पैमाना। तो आप इसको ऐसे भी याद कर सकते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों आटा पीसने की चक्की।
वैसे दोस्तों ऐसा वहाँ पर ये सब कुछ हुआ नहीं था, ना ही वहाँ पर हाथी था, ना ही उसका दांत टूटा था। ये सिर्फ आपको याद कराने और रिलेट कराने के लिए है दोस्तों। चलिए दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट आटा पीसने की चक्की। इसके भी साक्ष्य जो हैं वो लोथल से मिले हैं। अब देखिए दोस्तों लोथल में थल आ गया ना, तो जब ये थल आ गया है ना तो आटा पीसने की जो चक्की है वो हम कहाँ लगाएंगे भाई? थल में ही तो लगाएंगे। जो आटा पीसने की चक्की है वो हम कहाँ लगाएंगे दोस्तों? थल यानी धरती ज़मीन पर लगाएंगे। तो ऐसे हम इसको याद रख सकते हैं दोस्तों। तो लोथल यानी आटा पीसने की चक्की जो कहाँ से मिली है दोस्तों? लोथल से मिली है। यानी चक्की को हम किस में कहाँ पर लगाएंगे? थल में लगाएंगे। अब एक बार और देख लीजिए दोस्तों फटाफट। देखिए दोस्तों लोथल, लोथल एक पहले बंदरगाह हुआ करता था, तो यानी बंदरगाह के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? लोथल से मिले हैं। नेक्स्ट है फारस ईरान की मोहरें। तो भैया जब बंदरगाह है तो वहाँ पर लोग व्यापार करने के लिए भी आएंगे, तो जब व्यापार करने के लिए आएंगे तो वहाँ पर मोहरें भी लेकर आएंगे साथ में। नेक्स्ट है दोस्तों ममी के प्रमाण। जब ममी के प्रमाण हैं जो दोस्तों ये अपने भारत में था नहीं, या कहाँ से प्रचलित हुआ है? मिस्र से। तो जब मिस्र से प्रचलित हुआ है तो दोस्तों ये जो फारस लोग थे ना ये लोथल के संपर्क में आ गए। तो जब लोथल के संपर्क में आ गए तो वो भी क्या करने लगे? मम्मी की प्रथा को उन्होंने भी लागू कर दिया। नेक्स्ट है दोस्तों हाथी दांत का पैमाना। तो भैया जब व्यापार कर रहे होंगे तो भैया वहाँ पर भारी भरकम सामान को उठाने के लिए हाथी का उपयोग करते थे। तो जब हाथी का दांत टूट गया तो उन्हें हाथी के टूटे हुए दांत को क्या बना लिया? हाथी दांत का पैमाना बना लिया। नेक्स्ट है दोस्तों आटा पीसने की चक्की। जो आटा पीसने की चक्की है दोस्तों हम कहाँ पर लगाएंगे? थल में लगाएंगे ना, यानी ज़मीन में। जब थल में लगाएंगे तो क्या हो जाएगा? लोथल। यानी ये सभी जो साक्ष्य हैं दोस्तों ये कहाँ से मिले हैं दोस्तों? लोथल से मिले हैं दोस्तों। उम्मीद है कि दोस्तों आपको ट्रिक बेहद पसंद आ रही होगी। यदि पीस पसंद आ रही है दोस्तों तो एक लाइक तो बनता है। अब बात करते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट पेज पर। नेक्स्ट है दोस्तों कालीबंगा। तो कालीबंगा से दोस्तों जुते हुए खेतों के साक्ष्य मिले हैं, लकड़ी की नालियाँ मिली हैं, काली मिट्टी की चूड़ियाँ मिली हैं और कच्ची ईंटों के प्रमाण मिले हैं। अब देखना दोस्तों यहाँ पर शब्द आ रहा है कालीबंगा। तो कालीबंगा यानी काली, कालीबंगा यानी काली, तो काली मिट्टी। अब ये काली मिट्टी है कहाँ मिलेगी दोस्तों? जुते हुए खेतों में। जो काली मिट्टी है दोस्तों ये जुते हुए खेतों में मिलेगी। तो जुते हुए खेतों के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं दोस्तों? कालीबंगा। इसको आप इस तरह से याद रखेंगे दोस्तों तो कभी नहीं भूलेंगे। अब देखिए दोस्तों काली मिट्टी हो गई, यानी काली मिट्टी कहाँ से मिली दोस्तों? जुते हुए खेतों में। जब देखिए दोस्तों जुते हुए खेतों में जब काली मिट्टी होगी तो फसल कैसी होगी? बहुत ही उपजाऊ यानी बहुत ही अच्छी फसल होगी। तो वही जब फसल बोएंगे तो फसल जब बोएंगे हम उसमें क्या लगाएंगे? खेतों में पानी लगाएंगे। जब हम दोस्तों खेतों में पानी लगाएंगे तो पानी लगाने के लिए दोस्तों खेतों में लकड़ी की नालियाँ तो बनानी पड़ेगी ना। तो नाली बनानी किसकी है हमको? लकड़ियों की नाली बनानी है। वैसे दोस्तों ऐसा कुछ था नहीं, वहाँ पर लकड़ी की नालियाँ कुछ नहीं थी। लकड़ी की नालियों के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं दोस्तों? कालीबंगा से। नेक्स्ट दोस्तों काली मिट्टी की चूड़ियाँ। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर बात हो रही है काली मिट्टी की ना, तो पर क्या है? काली मिट्टी की चूड़ियाँ, और यहाँ पर क्या है? कालीबंगा। तो यानी काली मिट्टी की चूड़ियों के जो साक्ष्य हैं ये कहाँ से मिले हैं दोस्तों? कालीबंगा से मिले हैं। बिल्कुल इजी ट्रिक है दोस्तों। यहाँ पर दिया है काली मिट्टी और ऊपर दिया है कालीबंगा, यानी काली काली यानी सेम हो गया ना, तो आप इसको तो भूल ही नहीं सकते हैं दोस्तों, इसमें कोई ट्रिक की ज़रूरत ही नहीं है। तो यानी काली मिट्टी, काली से काली, कालीबंगा। नेक्स्ट दोस्तों कच्ची ईंटों के प्रमाण।
अब देखिए दोस्तों, कच्ची ईंटों के प्रमाण कहाँ से मिले हैं? ये भी कालीबंगा से मिले हैं। अब देखिए दोस्तों, कच्ची ईंटों बनाने के लिए हमको क्या चाहिए? मिट्टी चाहिए ना। और मिट्टी कैसी चाहिए दोस्तों? काली मिट्टी चाहिए। और काली मिट्टी लाएंगे कहाँ से? खेतों से लाएंगे। यानी जो हमको ईंटें बनानी है ना कच्ची, वो हम किसकी बनाएंगे? काली मिट्टी की बनाएंगे। और मिट्टी कहाँ पर लाएंगे हम दोस्तों? कहाँ से लाएंगे? खेतों से लाएंगे। कहाँ से? जुते हुए खेतों से। तो चलिए दोस्तों, एक नज़र हम इस पर फिर से डाल देते हैं दोस्तों। कालीबंगा यानी काली मिट्टी, तो काली मिट्टी कहाँ मिलेगी दोस्तों? जुते हुए खेतों में। यानी जुते हुए खेतों के साथ कहाँ से मिली हैं दोस्तों? कालीबंगा से मिली है। नेक्स्ट है दोस्तों लकड़ी की नाली, यानी भैया खेतों में जब फसल बोते हैं ना, तो हम खेतों में क्या लगाते हैं दोस्तों? पानी लगाते हैं। तो पानी बनाने, पानी लगाने के लिए क्या करेंगे दोस्तों? नाली बनानी पड़ेगी ना। ना, नाली किसकी बनाएंगे दोस्तों? लकड़ियों की नाली बनाएंगे। नेक्स्ट है दोस्तों काली मिट्टी की चूड़ियाँ। और ये काली मिट्टी की चूड़ियाँ जो दी गई हैं दोस्तों, काली से काली याद रख लेंगे, कालीबंगा। और नेक्स्ट है दोस्तों कच्ची ईंटों के प्रमाण। भैया हमको ईंटें बनानी है ना कच्ची, तो हमको किससे बनाएंगे ईंटें? काली मिट्टी से बनाएंगे। और काली मिट्टी कहाँ से लाएंगे दोस्तों? जो तो ये खेतों से लाएंगे। बिल्कुल ईजी है दोस्तों, उम्मीद है कि आपको याद हो गया होगा। अब बात करते हैं अपने नेक्स्ट। नेक्स्ट है दोस्तों Harappa, very very most important. पत्थर से बनी नर्तक की मूर्तियाँ कहाँ से मिली हैं दोस्तों? हड़प्पा से मिली हैं। और हमने आपको पिछले क्या बताया था दोस्तों, मोहनजोदड़ो में, वहाँ पर क्या मिला है दोस्तों? मोहन से, यानी मोहन को क्या पसंद था? कांसा, यानी कांसे से बनी नर्तक की मूर्तियाँ कहाँ से मिली हैं? मोहनजोदड़ो से। और यहाँ पर पत्थर की मूर्तियाँ हैं, जो पत्थर की नर्तक की मूर्तियाँ वो कहाँ से मिली हैं? हड़प्पा से मिली हैं। और नेक्स्ट है दोस्तों यहाँ पर कब्रिस्तान के साक्ष्य मिले हैं। और जो आर सैंतीस कब्रिस्तान यह सबसे बड़ा कब्रिस्तान था, यानी R one R two R three करके था, तो वहाँ पर आर सैंतीस जो कब्रिस्तान था वह सबसे बड़ा कब्रिस्तान था। और यहाँ पर दोस्तों किसका पैमाना मिला है? तांबे का पैमाना मिला है। और वहाँ पर किसका पैमाना मिला था? वहाँ कांसे का पैमाना मिला था। यानी मोहन को क्या पसंद था? कांसा। यानी हमने आपको क्या बताया था दोस्तों? तांबा। तो तांबा का संबंध किससे हो जाएगा? हड़प्पा से। यानी तांबे का पैमाना कहाँ से मिला है? हड़प्पा से। अब दोस्तों उसको याद करते हैं ट्रिक से। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या मिली थी? पत्थर से बनी नर्तक की मूर्ति। अब यहाँ पर पत्थर से बनी नर्तक की मूर्तियाँ क्यों रखते थे? क्योंकि भाई हड़प्पा, यानी वो हड़प लेते थे। यार भाई महंगी वस्तु महंगी ना, तो जब कोई देश हम पर हमला कर देगा ना, वो सारी चीज़ें हड़प लेगा। तो वहाँ पर किसकी मूर्तियाँ रखते थे? पत्थर की, यानी कोई हमसे मूर्तियाँ हड़प ना लें, इसलिए वो पत्थर की मूर्तियाँ बनाते थे। हड़पना हो तो अब हड़प लो आके। <laughs> अब आगे दिया है दोस्तों कब्रिस्तान के साक्ष्य। तो कब्रिस्तान के साक्ष्य दोस्तों कहाँ से मिले हैं? ये भी हड़प्पा से मिले हैं। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर आप एक बात नोट कीजिए, यहाँ पर जो कब्रिस्तान के साक्ष्य मिले हैं वो R one, R two, R three, R four, R seven करके दोस्तों मिले हैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये एग्जाम में कई बार पूछा गया है दोस्तों। तो उसमें से जो आर थर्टी सेवन यानी आर जो सैंतीस कब्रिस्तान था वह सबसे बड़ा कब्रिस्तान था, यानी आर वन आर टू करके था, तो जो उसमें से आर सैंतीस कब्रिस्तान था वह सबसे बड़ा कब्रिस्तान था। तो यानी कब्रिस्तान के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं दोस्तों? हड़प्पा से मिले हैं।
अब दोस्तों हुआ क्या कि जब लोग हर लोगों की वस्तुओं को जब वो हड़पने लगे ना, जब वो हड़पने लगे तो किसी साधु संत महात्मा ने कह दिया कि भाई अगर तुम हड़पोगे ना तो कब्रिस्तान में जाओगे। जो वहाँ के लोग थे ना, वो लोग एक दूसरे की चीज़ों को हड़प लिया करते थे। तो जब लोग हड़पने लगे लोगों की प्रॉपर्टी को, तो वहाँ पर लोग साधु संत महात्मा जो थे वो कहने लगे कि भैया अगर तुम किसी दूसरों की प्रॉपर्टी को हड़पोगे ना तो कब्रिस्तान में जाओगे। यानी उन लोगों को उन्होंने डरा दिया था। तो क्या हो गया दोस्तों, कब्रिस्तान के साक्ष्य कहाँ से मिले? हड़प्पा से मिले हैं। नेक्स्ट है दोस्तों आर सैंतीस कब्रिस्तान, ये एग्जाम में पूछा भी गया है दोस्तों, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसको याद रखना कि यह जो कब्रिस्तान था यह सबसे बड़ा कब्रिस्तान था। आर थर्टी सेवन सबसे बड़ा कब्रिस्तान था। तो कब्रिस्तान के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं दोस्तों? हड़प्पा से। अब बात करते हैं दोस्तों तांबे का पैमाना, इसका साक्ष्य कहाँ से मिला है दोस्तों? ये भी हड़प्पा से मिला है दोस्तों। अभी तक दोस्तों हम तीन पैमाने पढ़ चुके हैं। पहला कांसे का पैमाना, दूसरा हाथी दांत का पैमाना और तीसरा है तांबे का पैमाना। जो मैंने आपको बताया था जो कांसे का पैमाना था वह कहाँ पे मिला था? मोहनजोदड़ो में। यानी मोहन को क्या पसंद था? कांसा। और जो हाथी दांत का पैमाना था भाई, जो हाथी टूट गया था वो कहाँ से मिला है? लोथल यानी बंदरगाह से। और दोस्तों तीसरा है तांबे का पैमाना, ये तांबे का पैमाना है दोस्तों, ये कहाँ से मिला है दोस्तों? ये हड़प्पा से मिला है। अब बात करते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट नेक्स्ट दिया गया है दोस्तों बनवाली। अब बनवाली से क्या मिला है? मिट्टी के हल, अच्छी किस्म के जौ, सरसों और तिल और तांबे का बाणाग्र मिला है। अब दोस्तों ये बाणाग्र क्या होता है? अब देखिए दोस्तों, जो उस समय जो धनुष बाण जो उपयोग में लाए जाते थे या प्रयोग में लाए जाते थे, तो जो उसमें से जो तीर कमान होता था ना, तो जो तीर होता था ना बाण, जो जो तीर होता था, जो तीर के जो आगे जो नुकीला होता है ना, नुकीली चीज़, तो जो नुकीला जो होता है ना वही बाणाग्र होता है। उस नुकीली चीज़ को हम क्या बोलते हैं? बाणाग्र बोलते हैं। तो तांबे का बाणाग्र कहाँ से मिला है दोस्तों? ये बनवाली से मिला है। आप देखिए दोस्तों यहाँ दिया है बनवाली, यानी बनवाली को क्या बोलेंगे? बागवानी। बनवाली बागवानी। भाई अब हमको बागवानी करनी है तो बागवानी करने के लिए मिट्टी के हल, मिट्टी के हल है दिया गया है ना, तो मिट्टी के हल भाई काम में नहीं करेगा। क्या काम करेगा भाई? लोहे का हल काम करेगा। यानी बागवानी के लिए मिट्टी के हल की ज़रूरत नहीं है मेरे भाई, वहाँ लोहे के हल की ज़रूरत है। अब यदि भाई आप बागवानी कर रहे हैं तो भाई मिट्टी के हल से काम नहीं चलेगा, मिट्टी का हल तो टूट जाएगा ना। तो हमें कैसा हल चाहिए? एकदम मजबूत हल। तो बागवानी के लिए क्या चाहिए दोस्तों? मजबूत हल, यानी मिट्टी का हल नहीं चाहिए दोस्तों, किसका चाहिए? लोहे का, यानी मजबूत हल चाहिए। नेक्स्ट दिया दोस्तों अच्छी किस्म के जौ, सरसों, तिल। अब देखिए दोस्तों एक कर रहा है बागवानी और एक क्या कर बोएगा? फसल। अब भाई जब फसल बोएगा ना तो भाई अच्छी किस्म के जौ, सरसों और तिल तो बोएगा है, क्योंकि वह क्या कर रहा है दोस्तों? बागवानी कर रहा है। तो ये बागवानी करने के लिए अच्छी फसलों के लिए हमें ज़रूरत होगी हमको। तो अच्छी फसलों के लिए हम क्या करेंगे दोस्तों? अच्छे अच्छे बीज लाएंगे, यानी भैया अच्छी किस्मों के बीज लाएंगे, जैसे जौ, सरसों, तिल हुआ, तो अच्छी किस्मों के बीज लाएंगे ना दोस्तों। तो अच्छी किस्म के जौ, सरसों, तिल के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं दोस्तों? बनवाली से। नेक्स्ट दिया गया है दोस्तों तांबे का बाणाग्र।
अब देखिए दोस्तों, जब वह अच्छी किस्म की जौ सरसों तेल बोएगा यानी बागवानी करेगा ना, तो वह उसकी रक्षा भी करेगा। तो जब वह रक्षा करेगा ना तो इसको किसकी ज़रूरत होगी भैया? तांबे के बाणाग्र यानी धनुष बाण की ज़रूरत होगी ना उसको। अपनी फसल की रक्षा करने के लिए, बागवानी की रक्षा करने के लिए उसको धनुष बाण की ज़रूरत होगी। उस समय भैया पिस्टल, तोप, गोला, तोपें तो चलती नहीं थी, तो वही तीर कमान से ही काम चलाएगा ना। तो तीर कमान के लिए उसमें किसका उपयोग करता था? तांबे के बाणाग्र, यानी जो नुकीली बनाने के लिए उसमें किसका उपयोग करता था? तांबे का। तो उम्मीद है दोस्तों आपको यह याद हो गया होगा। यह दोस्तों बिल्कुल इजी Trick है, एक बार आप इसको माइंड में अच्छे से बैठा लेंगे ना तो कभी नहीं भूलेंगे। और वैसे ये आपकी मर्जी, आप जितना रट्टा मारो भूल ही जाओगे। यदि आप इसको एक बार माइंड में सेट कर लोगे ना तो यह कभी नहीं भूलोगे। एग्जाम के टाइम आपको तुरंत ध्यान आ जाएगा दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट। नेक्स्ट दिया गया है दोस्तों रंगपुर। रंगपुर से दोस्तों चावल के साक्ष्य मिले हैं। और दोस्तों रंगपुर से चावल के साक्ष्य तो मिले ही हैं और साथ में लोथल से भी चावल के साक्ष्य मिले हैं। यानी रंगपुर और लोथल दोनों स्थान से चावल के साक्ष्य मिले हैं। और गेहूं की खेती के जो साक्ष्य हैं वो भी रंगपुर से मिले हैं। नेक्स्ट है दोस्तों मातृ देवी की मरण मूर्तियाँ नहीं मिली हैं। और दोस्तों यहाँ पर हमसे थोड़ा टाइपिंग के समय मिस्टेक हो गया था, तो यहाँ पर जो हंस पद का चिन्ह है दोस्तों ये त्रुटिबोधक चिन्ह होता है। इसको हम हिंदी जब आपको पढ़ाएंगे तो उसमें आपको उसको गहन अध्ययन करेंगे दोस्तों। तो ये कैप जो होता है ना, ये इसको हम बोलते हैं त्रुटिबोधक चिन्ह या हंसबोधक चिन्ह भी बोलते हैं। तो यहाँ पर मातृ देवी की मरण मूर्तियाँ जो है नहीं मिली थी, और ना ही या तो रंगपुर में मूर्तियाँ मिली थी और ना ही यह आलमगीर में मातृ देवी की मरण मूर्तियाँ मिली थी दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अब देखिए दोस्तों इसको Trick से रिलेट कैसे करते हैं। और यदि दोस्तों आपसे क्वेश्चन पूछ दिया जाए कि चावल के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं, तो ऑप्शन में आपको रंगपुर भी मिल सकता है और लोथल भी मिल सकता है। यदि दोनों मिलेंगे तो आपको एक ऑप्शन और मिलेगा दोस्तों, ए व बी दोनों। तो वहाँ पर या तो या तो आपको रंगपुर मिलेगा या लोथल, यानी दोनों में से एक मिल सकता है, या दोनों मिलेंगे तो दोनों में से एक ऑप्शन होगा ए और बी दोनों। ठीक है दोस्तों, तो चावल के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? रंगपुर से। इस बात को दोस्तों आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है दोस्तों गेहूं की खेती के साक्ष्य, ये भी कहाँ से मिले हैं? रंगपुर से। अब देखिए दोस्तों रंगपुर से हो गया रंग। जब हम किसी टीवी वगैरह तथा न्यूज़पेपर वगैरह में नहीं देखते हैं दोस्तों, एक एडवर्टाइजमेंट चलता है कि कद चार फुट पाँच इंच, रंग गेहुआ, चार दिन से लापता है। बोलते हैं ना दोस्तों कि गेहुआ रंग कैसा है दोस्तों, गेहुआ है, और वह चार दिन से लापता है दोस्तों। तो इसको हम ऐसे याद कर सकते हैं दोस्तों, गेहूं की खेती के साथ कहाँ से मिले हैं? रंगपुर से। यानी रंग कैसा है दोस्तों? गेहूं रंग है, और वो कब से लापता है? चार दिनों से लापता है। नेक्स्ट है दोस्तों मातृदेवी की मृण मूर्तियाँ जो आलमगीरपुर तथा रंगपुर से नहीं मिली हैं। इस चीज़ को आपको याद रखना है दोस्तों। यदि आप चाहते हैं इसको भी हम Trick से याद कर लें तो आप इसकी Trick दोस्तों ऐसे बना सकते हैं कि रंगपुर में लास्ट में क्या आ रहा है? पुर, और ये आलमगीरपुर के लास्ट में भी क्या आ रहा है? पुर। यानी जो आलमगीरपुर और रंगपुर, यानी ये दो ऐसे स्थान हैं जहाँ पर मातृ देवी की मूर्तियाँ नहीं मिली हैं। ये दो स्थान ऐसे हैं जो रंगपुर और आलमगीरपुर, जहाँ पर मातृ देवी की मरण मूर्तियाँ नहीं मिली हैं दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट।
नेक्स्ट दिया गया है दोस्तों सुरकोटदा। यहाँ से घोड़े की अस्थियाँ तथा ऊँट के साक्ष्य मिले हैं। कहाँ से मिले हैं दोस्तों? सुरकोटदा से मिले हैं। अब स्टार्टिंग में आ रहा है सुर, सुरकोटदा, सुर, सुर आ रहा है ना, तो सुर का क्या हो जाएगा? सूर, सूरवीर। अब जो दोस्तों सूरवीर होते हैं ना, सूरवीर और बहादुर लोग, तो वो जब युद्ध करते हैं ना, तो युद्ध में क्या काम, क्या इस्तेमाल करते हैं दोस्तों? घोड़े का इस्तेमाल करते हैं ना। तो घोड़े से युद्ध करते हैं ना दोस्तों, तो घोड़े की अस्थियाँ कहाँ से मिली हैं दोस्तों? सुरकोटदा से। जो सूरवीर और बहादुर लोग होते हैं ना, वो घोड़े से युद्ध करते हैं, ना कि ऊँट से। कभी आपने दोस्तों युद्ध के मैदान में देखा है ऊँट से लड़ते हुए किसी को देखा है दोस्तों? नहीं। हाथी तो देखा होगा कि हाथी और घोड़े युद्ध में जाते हैं, बट ऊँट नहीं जाते हैं दोस्तों। यानी घोड़े का इस्तेमाल कौन करते हैं दोस्तों युद्ध में? सूरवीर और बहादुर लोग करते हैं, लेकिन ऊँट का इस्तेमाल नहीं करते हैं। नेक्स्ट दिया गया रोपड़। रोपड़ से दोस्तों नवपाषाण, ताम्रपाषाण, सिंधु सभ्यता, ये तीनों सभ्यताओं के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। दोस्तों रोपड़ की एक खास बात यह है कि यहाँ पर नवपाषाण, ताम्रपाषाण, सिंधु सभ्यता, यहाँ पर तीनों सभ्यताओं के जो साक्ष्य हैं प्राप्त हुए हैं। किसके? नवपाषाण के, ताम्रपाषाण के तथा सिंधु सभ्यता, यानी यहाँ तीनों सभ्यताओं के जो साक्ष्य प्राप्त हुए हैं ये कहाँ से प्राप्त हुए हैं दोस्तों? ये रोपड़ से प्राप्त हुए हैं। अब इसको याद कैसे करेंगे दोस्तों? देखो जैसे मान लेते हैं आपसे किसी ने बोल दिया कि तुमको नवपाषाण, ताम्रपाषाण तथा सिंधु सभ्यता, ये तीनों पार्ट जो है ना याद करने हैं दोस्तों। तो रो पढ़, तो भाई आप रो पढ़ोगे ना, कहोगे ना इतना सारा मुझे याद करना, ये तीन चैप्टर कैसे याद होंगे, तो आप रो पढ़ोगे कि भाई ये तीन चैप्टर कैसे याद होंगे, कैसे टेस्ट निकलेगा भाई। देखो भाई पढ़ना तो पड़ेगा ना, यदि आपको एग्ज़ाम क्लियर करना है तो पढ़ना पड़ेगा, नौकरी तो लेनी पड़ेगी ना भाई। और यदि एक बार नौकरी लग गई ना तो मौज ही मौज है मेरे भाई। चलिए दोस्तों बात करते हैं अपने नेक्स्ट। नेक्स्ट है दोस्तों आपके सामने इंपॉर्टेंट नोट। इंपॉर्टेंट नोट कीजिए दोस्तों, यहाँ पर दिया गया रंगपुर और आलमगीरपुर मात्र दो ऐसे स्थान हैं जहाँ से मातृ देवी की मणिमूर्तियाँ नहीं मिली हैं। रंगपुर और आलमगीरपुर मात्र ऐसे ही दो स्थान हैं जहाँ से मातृ देवी की मणिमूर्तियाँ नहीं मिली हैं और सभी जगह से मिली हैं दोस्तों। इस चीज़ को आपको याद रखना है दोस्तों। यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट यही बनते हैं, यहाँ से आप लोगों को कन्फ्यूजन नहीं होना है, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट दिया गया दोस्तों हाथी दांत का पैमाना। जो हाथी दांत का पैमाना है दोस्तों ये कहाँ से मिला है? लोथल से। मैंने आपको ट्रिक बताई थी ना, लोथल यानी बंदरगाह, यानी बंदरगाह पर सामान ढोने के लिए किसका उपयोग करते हैं? हाथी का। नेक्स्ट दिया कांसे का पैमाना। कांसे का पैमाना कहाँ से दोस्तों मिला है? यह मोहनजोदड़ो से मिला है। मोहन को क्या पसंद था दोस्तों? कांसा पसंद था। नेक्स्ट है दोस्तों तांबे का पैमाना। तो तांबे का पैमाना दोस्तों हड़प्पा से मिला है, यानी क्या करते थे? वो हड़प लेते थे। और नेक्स्ट है दोस्तों चावल, लोथल और रंगपुर, ये दोनों जगह से मिले हैं दोस्तों। चावल के जो साक्ष्य हैं लोथल और रंगपुर दोनों जगह से मिले हैं दोस्तों। चलिए दोस्तों अब आपके सामने आता हुआ एक प्रैक्टिस सेट। तो दोस्तों आप लोगों से उम्मीद यही है कि आप लोग बिल्कुल सही जवाब देंगे। तो आपके सामने पेश होता है practice set number one. Question number एक कह रहा है दोस्तों कि आर्यों के आक्रमण का साक्ष्य कहाँ से मिला है दोस्तों? आपको मिलते हैं तीन सेकेंड। ऑप्शन ए मोहनजोदड़ो। आर्यों ने आक्रमण किस पर किया था दोस्तों? मोहन पर। नेक्स्ट है सूती कपड़ों के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? आपको मिलते हैं तीन सेकंड।
सूती कपड़े कौन पहनता था, कौन ठाट बाट से रहता था? मोहन, यानी मोहनजोदड़ो। ऑप्शन ए मोहनजोदड़ो। सूती कपड़ों के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं दोस्तों? मोहनजोदड़ो से। नेक्स्ट नेक्स्ट दिया गया है ममी के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? आपको मिलते हैं तीन सेकेंड। ऑप्शन बी लोथल, यानी लोथल क्या था? एक बंदरगाह था, तो वहाँ पर फारस के लोग व्यापार करने आते थे, तो वहीं उन्हीं लोगों ने लोथल वालों को क्या सिखा दिया? ममी बनाना सिखा दिया। मिलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन से। सिंधु घाटी सभ्यता की दो वीडियो ऑलरेडी हमारी हो चुकी हैं, जिसमें से हमने सिंधु घाटी सभ्यता के स्थल एवं उत्खननकर्ता तथा नदियों के किनारे बसे नगरों के बारे में हमने अच्छे से पढ़ा है दोस्तों। तो उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा, तो वहाँ से आप वीडियो को देख सकते हैं दोस्तों। आपके सामने क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर चार, आर थर्टी सेवन कब्रिस्तान के साथ कहाँ से मिले हैं दोस्तों? आपको मिलते हैं तीन सेकेंड। ऑप्शन डी हड़प्पा। दोस्तों हमने आपको क्या बताया था, यानी हड़प ले हड़प लिया करते थे, तो वहाँ के संत महात्मा क्या कहते थे कि भैया एक दूसरे की चीज़ों को मत हड़पो, नहीं तो तुम कब्रिस्तान में जाओगे। तो ऑप्शन डी हमारा यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। मिलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, जुते हुए खेतों के साथ कहाँ से मिले हैं? आपको मिलते हैं तीन सेकेंड। काली मिट्टी क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन सी कालीबंगा, यानी काली मिट्टी कहाँ से मिली थी दोस्तों? जुते हुए खेतों में। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। मिलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, काली मिट्टी की चूड़ियों के साथ कहाँ से मिले हैं? बिल्कुल ईजी है मेरे भाई, काली काली, ऑप्शन सी कालीबंगा, यानी काली से क्या हो जाएगा? काली, यानी काली मिट्टी के साथ कहाँ से मिले हैं? कालीबंगा से। नेक्स्ट क्वेश्चन, मिट्टी के हल के साथ कहाँ से मिले हैं? ऑप्शन डी बनवाली। आपको क्या बताया था दोस्तों मैंने, बागवानी करने के लिए मिट्टी के हल से काम नहीं चलेगा भाई, उसके लिए कैसा हल चाहिए? मजबूत हल। तो यहाँ पर ऑप्शन डी हो जाएगा हमारा राइट आंसर। मिलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बिल्ली के पैर की छाप वाली ईंट के साथ कहाँ से मिले हैं? ऑप्शन ए चन्हुदड़ो। सॉरी दोस्तों, ये मैंने आपको करवाया नहीं, लेकिन मैं अब मैं करवा देता हूँ। देखिए दोस्तों, ऊपर दिया गया है बिल्ली, यानी बिल्ली के पैरों की छाप वाली ईंट के साथ कहाँ से मिले? चन्हुदड़ो। चन्हुदड़ो से वो आ रही है चूहा, यानी चूहिया, यानी बिल्ली और चूहा। आप लोगों को पता है कि बिल्ली और चूहिया में कितना गहरा संबंध है, तो क्या हो जाएगा? बिल्ली के पैर की छाप कहाँ मिली है?
चन्हूदड़ो से, यानी बिल्ली चूहा। अब मिलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन से। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा तन्ने लिए चैलेंज, घोड़े की अस्थियों के अवशेष कहाँ से मिले हैं दोस्तों? तन्ने इसका आंसर देना पड़ेगा। तो घोड़े की अस्थियों के अवशेष कहाँ से मिले हैं दोस्तों? मैं आपको इसको ट्रिक बता चुका हूँ और इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। यदि आपका कोई सुझाव या विचार हो दोस्तों तो ज़रूर आप कमेंट बॉक्स में बताएं। और दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी है ये भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो चलिए दोस्तों मिलेंगे हम आपको नेक्स्ट वीडियो में। यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया दोस्तों तो लाइक कर दीजिए। यदि चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और दोस्तों में अपना शेयर कर दीजिए दोस्तों। तो मिलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।